Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. Premier League का मैच हो रहा है West Ham United versus Everton के बीच। साढ़े तीन घंटे बाद तो बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। चलते हैं भाई आगे। तो बात करें अगर हम इस मैच की तो लिटरली यार वेस्ट हैम यूनाइटेड और एवर्टन में बहुत दम है दोनों टीम्स में, लेकिन एवर्टन का ये सीज़न सबसे घटिया गया है। ऑल ओवर मैं जितने सीज़न देख चुका हूँ एवर्टन का ये सीज़न सबसे बेकार। ऑलमोस्ट इनको बच्ची टीमों ने भी हराया है। बच्ची टीम मेरा मतलब है जो एक गंदी से बेकार सी बेकार फ्लॉप टीम ने भी एवर्टन की इस बार बैंड बजाई है, वो भी लंबे मार्जिन से, इसलिए एवर्टन जीत ही नहीं सकती। बाकी जीत कोई भी सकता है, लेकिन मेरे प्रेडिक्शन के हिसाब से एवर्टन का मुश्किल है जीतना। सबसे पहले मैं बात करूँ गोल कीपर की, आसमीर को लूँगा। आसमीर को मिला अपना first break means first chance, जो कि प्रीवियस मैच के अंदर इसको इसने छः गोल सेव किए थे, बंदे की क्लीन शीट लग गई थी एवर्टन एन ई डब्ल्यू के खिलाफ, तो ये कुछ अच्छा परफॉर्म कर गया, नहीं तो तब भी इसका ड्रीम टीम में नाम आता, वो तो मेरे को चीज़ से प्रॉब्लम नहीं है। तो वो चीज़ मेरे को अच्छी लगी कि एवर्टन का ये प्लेयर गोल कीपिंग में बहुत ज़्यादा ध्यान से की इसने। आगे से बात करें क्रेसवेल की, देन यहाँ पर है एरन क्रेसवेल। एरन क्रेसवेल को आज आप ले सकते हैं, बड़ी बड़ी टीम्स के खिलाफ आपने छोड़ने का फैसला जो लिया था इस प्लेयर को वो काफ़ी अच्छा निकला, क्योंकि आपको भी पता है ये फ्लॉप गया था कॉन्टीन्यूसली। एंड आगे से अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे लूँगा मसूकू को। एक्चुअली द मेन प्लेयर्स हैं कुछ, जैसे कि ऑगबना हो गया, उसके बाद आ जाता है वी कॉफल हो गया, ये तो ये इंजर्ड है गाइज, ये नहीं खेलेंगे, जिस कारण मैं कर्ट जोमा को ले रहा हूँ। कर्ट जोमा वैसे पहले चेल्सी में खेलता था, लेकिन इसको छः से सात महीने हो गए हैं वेस्ट हैम यूनाइटेड ज्वाइन करे, जिसमें से इसका ये सीज़न वेल नहीं जा रहा, ठीक डिसेंट जा रहा है, ना ज़्यादा अच्छा ना बुरा। एंड क्रेग डॉसन की बात करें, क्रेग डॉसन ने तो कॉन्जिक्यूटिवली फॉर्म में गोल्स भी किए हैं, वो बात नहीं है, ये आप देख सकते हैं आ, कुछ मैचेस पहले, तो वो चीज़ अच्छी, मैं मानता हूँ शुरुआत बेकार थी वेस्ट हैम यूनाइटेड की, लेकिन बीच में ये टॉप फाइव में भी रहे हैं। आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, देन यहाँ पर है बेन गॉडफ्रे। बेन गॉडफ्रे ने पिछले मैच के अंदर बहुत ज़बरदस्त गोल की ट्राई की थी, बट गोल हुआ नहीं, वो अच्छी बात थी, गोल हो जाता तो काफ़ी ज़्यादा उलट पलट हो जाता ये मैच, इसलिए एवर्टन का ये प्लेयर गोल तो नहीं कर पाया, लेकिन कोशिश अच्छी थी, और कोशिश वाले करने की मतलब जो कोशिश करते हैं उनकी हार नहीं होती, सीधी बात है। आगे से बात करें डी ग्रे की, देन डी ग्रे को सब लोग अपना कैप्टन रखते हैं, बीच बीच में कोई वाइस कैप्टन रखता है, भाई सोच समझ के रखो। मैंने देखा है कि डी ग्रे का गोल रेशियो अच्छा है, मैं वो नहीं कह रहा, और मैं ये भी मानता हूँ कि ये फ्रंट साइड जाके हर बार बेचारा गोल की ट्राई करता है, लेकिन कोई भी श्योर नहीं होता कि गोल कौन करेगा। इसलिए मैं आपको बता दूँ, जब, जब उम्मीद कम हो, जैसे आज मुझे इस प्लेयर पे उम्मीद कम है तो मैं टीम में तो ले रहा हूँ, लेकिन कैप्टन कुप्टन की राय नहीं दूंगा। और आगे से बात करूँ एब, एब, एक प्लेयर है एबडोले डेक्योर। एबडोले डेक्योर को मैं ले रहा हूँ जस्ट मैं एज अ नॉर्मल प्लेयर, क्योंकि मेरे को इस मैच में क्रेडिट इशू भी नहीं है, और साथ ही साथ मैं जो प्लेयर्स चाहता हूँ जो अच्छा परफॉर्म करते हैं उनको ले सकता हूँ। एंड सैयद बेन रहामा ने किया पिछले मैच में फिर से गोल, पर ये ना थोड़ा मैं हैरान हो गया कि इसको सब्स्टिट्यूट नहीं किया, तो वो चीज़ मेरे को समझ नहीं आई कि बेन रहामा की स्टार्टिंग आई थिंक बहुत अच्छी थी, लेकिन मैं अब क्या करूँ, क्योंकि अगर मैं बेन रहामा को लेता हूँ तो मेरे से छूटेगा यहाँ से ऊपर से मेन प्लेयर जो कि है टॉमस, और अगर और अगर मैं मान लो इसको भी ले लेता हूँ तो मेरे से लैंजीनी छूट रहा है, जबकि लैंजीनी का रिकॉर्ड बीच में बहुत अच्छा हो गया था, आप देख सकते हैं। अब मेरे को समझ नहीं आ रहा क्या करें, ठीक है। तो थोड़ा सा लाइनअप्स का वेट कर रहा हूँ कि मैं चाहता हूँ इनमें से दो चार प्लेयर्स ना ही खेलें। आगे से बात करूँ एंटोनियो की, एंटोनियो जो कि वाइस कैप्टन तो हर बार रखते हैं लेकिन फ्लॉप ही जा रहा है, बहुत कम हो रहा है जो ये चल रहा है। एंड आगे से बात करें बोवन की, बोवन मेरा कैप्टन रहेगा, तो बोवन की इंजरी भी ठीक हो गई है गाइस, बीच में इंजर्ड हुआ था but now it was fit. आगे से बात करें कैप्टन की, कैप्टन है बोवन, वाइस कैप्टन एंटोनियो। ये रही मेरी टीम, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।